नमस्कार दोस्तों, NCRT audiobooks प्रस्तुत करते हैं, कक्षा 10 की गूगोल की पाठ्य पुस्तक, समकालीम भारत भाग दो. प्रस्तुत है इस पुस्तक का दूसरा अध्याय, वन एवं वन्य जीव संसाधन. इस ग्रेह पर हम सुक्षम जीवानूओं और बैक्टीरिया, जूंक से लेकर वटब्रिक्ष, हाथी और ब्लू बेल तक करोणों दूसरे जीवधारियों के साथ रहते हैं. यह पूरा आवासिय स्थल जिस पर हम रहते हैं, अत्यदिक जैव विविद्ताओं से भरा हुआ है. मानव और दूसरे जीवधारी एक जटिल पारिस्थितिकी तंत्र का निर्मान करते हैं, जिसका हम मात्र एक हिस्सा हैं और अपने अस्तित्व के लिए इसके विभिन तक्त्मों पर निर्भर करते हैं. उदाहर अंत्या, वायू जिसमें हम सांस लेते हैं, जल जिसे हम पीते हैं और मृदा जो अनाज पैदा करती है, जिसके बिना हम जीवित नहीं रह सकते, पौधे एक पशु और सुक्ष जीवी इनका पुनह स्रिजन करते हैं. वान पारिस्तिति की तंत्र में महत्वपून भूमिका निभाते हैं क्योंकि ये प्राथमे कुद पादक हैं जिन पर दूसरे सभी जीव निर्भर करते हैं. भारत में विन्सपतिजात और प्रानिजात. यदि आप आस-पास नजर दोड़ाते हैं, तो आप पाएंगे की कुछ ऐसे प्रानी और पौधे हैं जो आपके क्शेत्र में ही पाए जाते हैं. वास्ताव में भारत, जैव विविद्ता के संदर्व में विश्व के सबसे समर देशों में से एक है. यहाँ विश्व की सारी जैव उपजातियों की 8 प्रतिशत संख्या, जो लगभग 16 लाख है, पाए जाती है. ये अभी खोजी जाने वाली उपजातियों से 2 या 3 गुना हैं. आप पहले ही भारत में पाए जाने वाले वनों और वन्यजीव संसाधनो के क्षेत्रफल और किस्मों के बारे में पढ़ चुके हैं. आपने सोचा होगा कि इन संसाधनों का आपके दैनिक जीवन में क्या महत्त्व है. ये विविद्विन्सपतिजात और प्रानिजात हमारे हर रोज के जीवन में इतने गुते हुए हैं कि हम इसकी काद्र नहीं कर है. इनमें से कई उपजातियां तो नाजुक अवस्था में हैं और लुप्थ होने के कगार पर हैं. इनमें चीता, गुलावी सिर्वाली बत्तक, पहाडी कोयल, कोयल और जंगली चित्तीदार उलू और मधू का इंसिगनिस महुआ की जंगली किस्म और हुबरुर्या हैप् और पौधे भी महत्वपून होते हैं. आओ हम विभिन प्रकार के पौधे और प्रानियों की जातियों के बारे में पता लगाएं. अंतरराश्ट्रिय प्राकृतिक संरक्षन और प्राकृतिक संसाधन संरक्षन संग, IUCN के अनुसार इनको निमनलिकित श्रेनियों में हैं. यदि वे जारी रहती हैं तो इन जातियों का जीवित रहना कठिन है. काला हिरन, मगरमच, भारतिय जंगली गधा, गैंडा, शेरपूंच वाला बंदर, संगाई, या मनिपूरी हिरन इत्यादी इस प्रकार की जातियों के उदाहरन है. सुभेद्या वलनरेबल जातिय यदि इनकी संख्या पर विप्रीत प्रभाव डालने वाली परिस्थितिया नहीं बदली जाती और इनकी संख्या घत्ती रहती है तो इह संकटरस जातियों की श्रिनी में शामिल हो जाएंगी. नीली भेड, एशिया है है, गंगा नदी की डॉल्फिन इत्यादी इस प्रका पाई जाने वाली जातियां अंडमानी टील, निकोबारी कबूतर, अंडमानी जंगली सुवर और अरुनाचल के मिथुन इन जातियों के उदाहरन हैं। लुप्त जातियां ये वे जातियां हैं जो इनके रहने के आवासों में खोज करने पर अनुपस्थित पाई गई हैं। भारत में वनों को सबसे बड़ा नुकसान उपनिवेशकाल में रेल लाइन, क्रिशी, व्यवसाई, वानिज्य वानिकी और खनन क्रियाओं में वृद्धी से हुआ। बड़ी विकास परियोजनाओं ने भी वनों को बहुत नुकसान पहुचाया है। और कई जातियों जिसमें भारतिय अहाथी भी शामिल हैं, के आवागमन मार्क को बादित किया है। बहुत से वन अधिकारी और पर्यावर अन्विद यह मानते हैं कि वन संसाधनों की बरबादी में पशुचारन और इंधन के लिए लकडी का टाई मुख्य भूमिका निभाते हैं। यद्यपी इसमें कुछ सच्चाए हो सकती है परंतु चारे और इंधन हेतु लकडी की आवश्यक्ता पूर्ती मुख्यतः पेडूं की टहनियां काटकर की जाती हैं न की पूरे पेड काटकर वन पारिस्तिते की तंत्र देश के मुलेवान वन पदार्थों खनिजों और अ पर्यावरन ये प्रदूशन वह विशाक्तिकरन और दावानलादी शामिल हैं पर्यावरन विनाश के अन्य मुख्य कारकों में संसाधनों का असमान बंटवारा वह उनका असमान उपभोग और पर्यावरन के रक रखाव की जिम्मिदारी में असमान अता शामिल हैं आमतोर में अपने संसाधन उपभोग द्वारा पर्यावरन को अधिक नुकसान पहुंचाते हैं तथा इन पांच प्रतिशत लोगों की पर्यावरन रख रखाव में भी कोई जिम्मेदारी नहीं है। जीवों पर निर्भर हैं। गरीब वर्ग में भी महिलाएं पुरुषों की तुलना में अधिक प्रभावित हैं। कई समाजों में खाना, चारा, जलो और अन्या आवश्यक्ता की वस्तूओं को इकठा करने की मुखे जिम्मेदारी महिलाओं की ही होती है। रोक्ष परिनाम जैसे सुखा और बार्वी गरीब तपके को सबसे अधिक प्रभावित करता है। इस स्थिती में गरीबी, पर्यावरन निमनीकरन का सीधा परिनाम होता है। भारतीय उठ महादवीत में वन और वन्य जीवन मानव जीवन के लिए बहुत कल्यानकारी है। अतह यह आवश्यक है कि वन और वन्य जीवन के संरक्षन के लिए सही नीती अपनाई जाए। भारत में वन और वन्य जीवन का संरक्षन वन्य जीवन और वनों में तेजगती से हो रहे ह्रास के कारण इनका संरक्षन बहुत आवश्यक हो गया है परन्तु हमें वनों और वन्य जीवन का संरक्षन करना आवश्यक क्यों है सनरक्षन से पारिस्थिति की विविद्ता बनी रहती है तथा हमारे जीवन साध्य संसाधन, जलवायू और मृदा बने रहते हैं यह विविन जातियों में बहतर जनन के लिए वनस्पती और पशिवों में जीन्स, अर्थात, जेनेटिक, विविद्ता को भी सनरक्षित करती है उदाहरन के तौर पर हम क्रिशी में अभी भी पारंपरिक फसलों पर निर्भर हैं जलिय जैव विविद्ता मोटे तौर पर मचली पालन बनाए रखने पर निर्भर है 1960 और 1970 के दशकों के दौरान, पर्यावरन सनरक्षकों ने राष्ट्रिय वन्यजीवन सुरक्षा कार्यक्रम की पुर्जोर मान की भारतिय वन्यजीवन अधिनियम 1972 में लागू किया गया जिसमें वन्यजीवों के आवास रशन के अनेक प्रावधान थे सारे भारत में रक्षित जातियों की सूची भी प्रकाशित की गई इस कार्यक्रम के तहट बची हुई संकट ग्रस्ट जातियों के बचाव पर, शिकार प्रतिबंधन पर, वन्यजीव आवासों का कानूनी रशन तथा जंगली जीवों के व्यापार पर रोक लगाने आदी पर प्रबल जोर दिया गया है ततपश्चात केंद्रिय सरकार वग कई राज्य सरकारों ने राश्ट्रिय उद्यान और वन्यजीव पशविहार अर्थात सैंक्चरी स्थापित किये जिनके बारे में आप पहले पढ़ चुके हैं केंद्रिय सरकार ने कई परियोजनाओं की भी घोशना की जिनका उद्देश गंभीर खत्रे में पड़े कुछ विशेश वन प्राणियों को रशन प्रदान करना था इन प्राणियों में बाग, एक सींग वाला गैंडा, कश्मीरी हिरन अथवा हंगुल, तीन प्रकार के मगरमच, स्वच जल मगरमच, लवनिय जल मगरमच और खडियाल, इश्याई शेर और अन्य प्राणी शामिल हैं इसके अतिरिक्त, कुछ समय पहले भारतिया हाथी, काला हिरन, चिनकारा, भारतिया गोडावन अर्थात बस्टड और हिम तेन दूओं आधी के शिकार और व्यापार पर संपूर नत्वा आंशिक प्रतिबंद लगाकर कानूनी रशन दिया है आजकल संरक्षन परियोजनाय जैव विवित्ताओं पर केंद्रित होती है न कि इसके विभिन घटकों पर संरक्षन के विभिन तरीकों की गहनता से खोज की जा रही है संरक्षन नियोजनमी कीटों को भी महत्व मिल रहा है वन्य जीव अधिनियम 1980 और 1986 के तहट सेकडों तितलियों, पतंगों, भरिगों और एक ड्रैगन फ्लाइ को भी संरक्षित जातियों में शामिल किया गया है 1991 में पौधों की भी 6 जातियां पहली बार इस सूची में रखी गई वन्य जीव संसाधनों के प्रकार और वित्रन यदि हम वन्य जीव संसाधनों को संरक्षित करना चाहें, तो उनका प्रबंधन, नियंत्रन और विन्यमन अपेक्षाकृत कठिन है भारत में अधिक्तर वunn और वन्य जीवन या तो प्रत्यक्ष रूप में सरकार के अधीकार क्षेत्र में है या वन- विभाग अथवा अन्य विभागों के जरिये सरकार के प्रबंधन में है इनहीं निमनलिक्य तवर्गों में बांटा गया है Q. आरक्षित 1. डेश में आधे से अधिक वनक्षेत्र आरक्षित वन घोशित किए गए हैं. जहां तक वन और वन्य प्रानियों के संरक्षन की बात है, आरक्षित वनों को सरवादिक मुल्यवान माना जाता है. ख, रक्षित वन, वन विभाग के अनुसार देश के कुल वन क्षेत्र का एक तिहाई हिस्सा रक्षित है इन वनों को और अधिक नश्ट होने से बचाने के लिए इनकी सुरक्षा की जाती है ग, अवर्गीकृत वन, अन्य सभी प्रकार के वन और बंजब भूमी जो सरकार, व्यक्तियों और समुदायों के स्वामित्व में होते हैं, अवर्गीकृत वन कहे जाते हैं आरक्षित और रक्षित वन ऐसे स्थाई वन क्षेत्र हैं जिनका रक रखा विमारती लकडी, अन्यवन पदार्थों और उनके बचाव के लिए किया जाता है मध्य प्रदेश में स्थाई वनों के अंतरगत सरवादिक क्षेत्र है जो की प्रदेश के कुल वन क्षेत्र का भी 75 प्रतिशत है इसके अतिरिक्त जम्मू और कश्मीर, आंध्र प्रदेश, उत्तराखंड, केरल, तमिलनाडू, पश्चिम बंगाल और महाराष्ट्रा में भी कुल वनों में एक बड़ा अनुपाता रक्षित वनों का है जबकी बिहार, हर्याना, पंजाब, हिमाचल प्रदेश, ओडिसा और राजस्थान में कुल वनों में रक्षित वनों का एक बड़ा अनुपात है पुर्वुत्तर के सभी राजियों में और गुजरात में अधिकतर वन ख्षेत्र अवरगी कृत वन है तथा स्थानिय समुदायों के प्रबंधन में हैं समुदाय और वन सनरक्षन वन सनरक्षन की नीतियां हमारे देश में कोई नई बात नहीं है हम आमतोर पर इस बात से अंजान हैं कि वन हमारे देश में कुछ मानव प्रजातियों के आवास भी हैं भारत के कुछ क्षेत्रों में तो स्थानिय समुदाय सरकारी अधिकारियों के साथ मिलकर अपने आवास थलों के सनरक्षन में जुटे हैं क्यूंकि इसी से ही दीर्टकाल में उनकी आवश्यक्ताओं की पूर्ती हो सकती है सरिस्का बाग रिजर्व में राजस्थान के गावों के लोग वन्य जीव रशन अधिनियम के तहट वहां से खननकार्य बंद करवाने के लिए संघर्शरत हैं कई क्षेत्रों में तो लोग स्वयम वन्य जीव आवासों की रक्षा कर रहे हैं और सरकार की ओर से हस्तक शेप भी स्वीकार नहीं कर रहे हैं राजस्थान के अलवर जिले में पांच गावों के लोगों ने तो 1200 हेक्टेय वन भूनी भेरोदेव डाकव, सोंचुरी, घोशित कर दी जिसके अपने ही नियम कानून है जो शिकार वर्जित करते हैं तथा बाहरी लोगों की घुसपैट से यहां के वन्य जीवन को बचात की कृशी के नए तरीकों का विकास अब व्यापक हो गया है। इसमें गाउं के स्तर पर संस्थाएं बनाई जाती हैं जिसमें ग्रामीन और वन विभाग के अधिकारी संयुक त्रूप में कार्या करते हैं। पर्यावरन हितैशी हो और आर्थिक रूप से प्रतिफलित हों। हमारी पाठ्य पुस्तक का दूसरे अध्याई यहां समाप्त होता है। आपसे अनुरोध है कि इस ओडियो बुक को ज्यादा से ज्यादा शेर करें। इस ओडियो बुक से संबंदित, यदि कोई शिकायत या सुझाव हो तो, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। आपकी प्रतिक्रिया हमारे लिए अती मेहत्वपूर्ण है, ताकि हम आपके लिए इस ओडियो बुक को और भी बहतर बना सकें। अब हम आपसे मिलेंगे इसी पाठ्य पुस्तक के अगले अध्याय में। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए और खूबमन लगा कर पढ़ाई कीजिए। जय हिंद, जय भारत!